हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम सीटेट में पूछे जाने वाले दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो ये स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास है, यहाँ पर x हमें दे रखा है two plus root two and y दे रखा है two minus root two, then the value of the x square minus y square. हमें x square minus y square की वैल्यू फाइंड करनी है, क्या होगी। ठीक है, तो x square minus y square, इसका एक फॉर्मूला होता है x माइनस वाई और x प्लस वाई। ठीक है, अगर मैं यहाँ पर इन दोनों की वैल्यू निकाल के मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये x square minus y square की वैल्यू के इक्वल आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हमें x की वैल्यू दे रखी है टू प्लस रूट टू और y की वैल्यू दे रखी है टू माइनस रूट टू। अगर मैं x प्लस वाई निकालूँ तो दोनों को ऐड करता हूँ तो two plus root two plus two minus root two, ये कैंसिल हो जाएगा और हमारे पास फोर आ जाएगी। x प्लस वाई की वैल्यू आ गई फोर। अब x माइनस वाई की वैल्यू निकालनी है तो x तो हमारे पास है two plus root two minus y हमारा है टू माइनस रूट टू। अब यहाँ पर हमें करना क्या है, ब्रैकेट को ओपन करना है, तो टू प्लस रूट टू ये माइनस का टू हो जाएगा और माइनस माइनस ये प्लस का रूट टू हो जाएगा। माइनस टू और प्लस टू कैंसिल। अब root two plus root two होता है हमारे पास टू रूट टू होता है। ठीक है, हमें वैल्यू निकालनी थी x square minus y square की, जो कि इक्वल होता है x minus y into x plus y के। तो x square minus y square हो जाएगा x plus y into x minus y के, जो कि वैल्यू हमारे पास है four into two root two, तो ये हो जाएगा एट रूट टू। ये वैल्यू आ गई x square minus y square की, ऑप्शन नंबर थर्ड। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, if x is equal to root three plus one upon में root three minus one and y is equal to root three minus one upon में root three plus one, then x square plus y square is equal to. तो हमें x और y की वैल्यू दे रखी है, हमें x square plus y square की वैल्यू निकालनी है, क्या होगी। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो एक्स वाई दे रखा है इसको रैशनलाइज करके थोड़ा सिंपलेस्ट फॉर्म में कर लेते हैं। तो x हमें दे रखा है root three plus one upon में रूट थ्री माइनस वन। अब रैशनलाइज कैसे करेंगे, जो भी टर्म हमारे पास नीचे वाली दे रखी है, ठीक है, हम उसी से मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे, लेकिन साइन चेंज करके, यहाँ माइनस है तो हम प्लस वाला लेंगे, root three plus one root three plus one. तो ये क्या हो जाएगा, ऊपर देखिए दोनों टर्म सेम है, ठीक है, तो ये तो हमारा हो जाएगा रूट थ्री प्लस वन का होल स्क्वायर और नीचे हमारे पास ए माइनस बी और ए प्लस बी वाला फॉर्मूला लग जाएगा, जो क्या होता है ए माइनस बी और ए प्लस बी जो होता है हमारा होता है A square plus minus B square के इक्वल, ठीक है। तो यहाँ पर रूट थ्री का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, अब यहाँ पर हम ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगा सकते हैं, ए प्लस बी का whole square, A square plus B square plus two A B, तो ये हो जाएगा हमारा रूट थ्री का स्क्वायर प्लस वन का square plus two into root three into one upon में रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो थ्री आएगा, ये माइनस का वन। इसको और थोड़ा सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या बचेगा, रूट थ्री का स्क्वायर करा three plus one plus two root three upon में टू, ये आ गया। तो इसको थोड़ा और सॉल्व करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, x is equal to four plus two root three upon में टू। तो ऊपर अगर मैं लूँ कॉमन तो टू कॉमन आ जाएगा, ये आएगा हमारा two plus root three upon में टू, टू से टू कट गया, तो x की भी जो वैल्यू है वो हमारी टू प्लस रूट थ्री के इक्वल है, ठीक है। इसी तरीके से अगर मैं y को थोड़ा सिंप्लीफाई करूं बिल्कुल सेम तरीके से, तो ये जो आएगा हमारा, ये क्या आएगा हमारा, ये आएगा हमारा टू माइनस रूट थ्री, ठीक है। बिल्कुल आपको बिल्कुल ऐसे ही सॉल्व करना है जैसे हमने x की वैल्यू निकाली है। तो यहाँ से y की वैल्यू हमारे पास ये आ जाएगी, ठीक है, और x की वैल्यू हमारे पास क्या है, टू प्लस रूट थ्री है, ये है, ठीक है। अब हमें निकालना क्या था, x square plus y square निकालना है। तो यहाँ पर हम x और y की वैल्यू पुट कर देते हैं। तो x तो हमारा है टू प्लस रूट थ्री, इसका स्क्वायर हो गया, प्लस y हमारा टू माइनस रूट थ्री, इसका स्क्वायर हो गया। तो यहाँ पर हम आइडेंटिटी लगा देंगे a प्लस बी का होल स्क्वायर और a माइनस बी का होल स्क्वायर। तो ये जाएगा टू का स्क्वायर प्लस रूट थ्री का स्क्वायर माइनस और प्लस का two into two into root three plus यहाँ आएगा टू का स्क्वायर प्लस रूट थ्री का square minus two into two into root three. तो ये हो जाएगा फोर, ये हो जाएगा हमारा कितना, थ्री हो जाएगा, रूट से स्क्वायर कैंसिल, और ये आएगा हमारा फोर रूट थ्री, ठीक है, plus four plus three minus four root three, ये कैंसिल, तो सात और सात चौदह। तो हमारे पास x square plus y square की जो वैल्यू आई है वो आई है फोर्टीन, ठीक है। ऑप्शन थे हमारे पास ये चार, तो इसमें जो फर्स्ट है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इस टाइप के क्वेश्चन को आप इस तरीके से सॉल्व करेंगे। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.